सो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Yashraj solutions में। मैं हूं आपका दोस्त technical mukesh. तो दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और ग्रेट और शानदार वीडियो लेके आया। तो जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा वीडियो बहुत ही अल्टीमेट और खास होने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, क्या होगा यदि हम एंड्रॉयड डिवाइस के क्रोम ब्राउजर में मोर देन 99 टैब्स ओपन करते हैं, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर जो मेमोरी है वो कंज्यूम होगी, साथ ही साथ battery power भी कंज्यूम होगा। तो चलिए सिंपली मैं यहाँ अपने google chrome ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। तो यहाँ ब्राउज़र के ओपन होने के बाद आपको टैब काउंट में 90 टैब्स शो हो रही है। तो यहाँ जितनी ज़्यादा टैब होगी उतनी मेमोरी कंज्यूम होगी, उतना ही battery power यहाँ कंज्यूम होगा। तो गूगल ने एक खास फीचर ऐड किया है, यहाँ टैब काउंट में केवल 2 डिजिट तक ही वैल्यू शो होगी। इसके बाद आपको एक Easter egg शो होगा, यानी कि यहाँ न्यूमेरिकल वैल्यू शो नहीं होगी। तो चलिए यहाँ पर हम और भी टैब्स को ऐड करते हैं। तो यहाँ जब हम 99 टैब्स पर हम पहुँचेंगे, इसके बाद हम एक और टैब ऐड करेंगे, यानी कि 100। तो यहाँ मोर देन 99 टैब्स अगर आप ऐड करते हैं तो यहाँ टैब काउंट में आपको न्यूमेरिकल वैल्यू शो नहीं होगी। तो फिलहाल यहाँ देख लीजिए, अभी 99 टैब्स ओपन है। तो Google डेवलपर्स ने एक ऐसा फीचर ऐड नहीं किया है जिसमें more than 3 digit value show हो। तो यहाँ केवल 2 डिजिट तक ही वैल्यू आपको शो होगी। इसके बाद आपको एक Easter egg दिखाई देगा, यानी कि smiley face. तो चलिए यहाँ पर हम एक और टैब को ऐड करते हैं। तो जैसे ही यहाँ हम एक और टैब को ऐड करेंगे तो यहाँ टैब काउंट में आपको एक smiley face शो होगा। तो चलिए यहाँ हमने टैब ऐड कर दी। तो देख लीजिए टैब काउंट में आपको अब न्यूमेरिकल वैल्यू शो नहीं हो रही, केवल टैब काउंट में 2 डिजिट तक ही वैल्यू शो होती है। तो दोस्तों आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा एक नाइस सी कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। Once again thank you for watching my YouTube channel Yashraj solutions.